देश अगस्त को चंद्रियान की सफल लेंडिंग पर पूरा देश में जश्ण मनाया जा रहा था और अब भी पूरे देश में खुशी का माहुल चाया वा है और ऐसा हो भी क्यों ना भारत ने इतिहास जो रजा है चंद्रियान की सफल लेंडिंग पर आम लोगों से सभी देश वासी इसरों को बधाई दे रहे हैं और जश्ण मना रहे हैं इसी दोरान राजस्तान में एक छात्र को चंद्रियान की सफल लेंडिंग पर जश्ण मनाना भारी पड़ गए चलिए बताते हैं आपको क्या है पू युनिवर्सिटी की मैस से हुई जहां कुछ कश्मीरी चात्रों ने खाना खाने के दोरान वहां बैठे रहुल नाम के चात्र को घूरने का आरोप लगाते वे उसकी पिटाई करते जिसके बाद रहुल के समधन में और कश्मीरी स्टुडेंट्स में जमकर हाथ आपाई हो जि तेही सगस को चंद्रियान की सफल लेंडिंग पर पूरा देश जश्ण मना रहा था तो आयुष ने भी चंद्रियान थ्री कील सफल लेंडिंग का जश्ण मनाया जो मेवाड उनिवर्सरी के कुछ छात्रों को रास नहीं आया आयुष ने मैस में खाना खाथने के दोरान खुशया मनाये भारत माता की जय वन्दे मातरम के नारे लगा है। बस यही से बात बिगड गया है। इसी दोरान वह मौझूद 10 से 12 कश्मीरी चात्रों ने जश्ण मना रहे और नारे लगा रहे। चात्रों पर नाराजगी जाहि प्रभावी कारवाई नहीं किये जाने पर नाराज गिजाए आयुष के हाथ की नस कट गई और वह गंभी रूप से घायल हो गया इसलिए उसे उद्यपूर रेफर करना पड़ा आपको बता दे कि इस पूरे मामले में पुलिस ने 36 आरोफियों को शान्ति भंग में गिरफतार कर लिया है वहीं घटना के बाद युनिवर्सिटी केंपस के भार आतेरी के पुलिस जापता तैनात किया गया है पुलिस ने दोनों समयदावय के चात्रों से शान्ति बरतने की अपनी इस वहिस्तानी चात्रों का आरोफ है कि हिंदू स्टुडेंट से मारपीट के बाद युनिवर्सिटी के कैमपस में कश्मेरी चात्रों ने धार-धार हत्यार और डंडे लह रहा है दूसरे दरफ घटना के कई घंटे बीच जाने के बावजूद मेवाड युनिवर केमपस में इस घटना के कुछ वीडियो भी सामने आया है इनमें कैमपस में अल्लाहु अक्बर के नारे लगाते वे पुर्दंग मचाते वे कश्मीरी चात्र नज़र आ रहे हैं पिलाल यहां स्तिती तनाव कूंड है लेकिन नियंत्रन में पिस्तानी चात्रों की बात करें उनका कहना है कि यहां अक्सर कश्मीरी चात्र उकसावे भरी कारवाई करते हैं जिससे सामप्रदाएक माहल खराब होने के इन सब्भावनाएं जादा बढ़ती हैं पिलाल के लिए इतना ही धन्यवाद